नमस्कार मैं हूँ रोक्टर में दोष शर्माम आप प्रानों का ग्यानी ब्रेनिपूर से को फाउंडर और नौलेच सेक्शन में आपका दोस्त आपने बच्पन में पढ़ा होगा वेवेकानन जी जब एक बार पूजा कर रहे थे और मंदिर में बैठे थे तो और ना देखा कि एक चुहा भगवान की मूर्ती पर रखा हुआ प्रशाद और ये सब चीज़े खा रहा है उन पर उचल पूट कर रहा है चड़ रहा है उतर रहा है इस वज़य से उन्होंने ये मान लिया कि जब भगवान खुद की रक्षा नहीं कर सकते तो दूसरों की क्या करेंगे औ अपने संदरब रखे उसका वयोत भी किया और उसके बाद विवेका नंजी जब अपने गुरू समय दे आचायशी राम-कृष्ण परम हंस तो उन्होंने परिवर्त नाया राम-कृष्ण परम हंस आज दिक थे काली मातक के भगत थे और उसके बाद विवेका नंजी भी क्या आपके से कोई जानता है कि ऐसा क्या बताया ग्राम-कृष्ण परम हंस जीने विवेका नंजी को जिसके बाद वो उनके भक्त बने महाकाली के उपासक भी बने और आस्तिक भी मनुष्य एक हद तक सोच पाता है जब वो महात्मा बनता है यानि उसका प्रग्यावर्द होता है जब उसकी नौलेज वड़ती है जब उसको आत्मग्यान मिलता है जब उसको परमात्मा का ग्यान मिलता है तब वो सबते समझने लगता है विलेका नंजी जब मिले उनका नाम बच्पन में नरेन था जब वो रामकृष्ण परमहन से मिले उसके बाद उनमें बहुत मनुष्य की लिमिटेट डायरे में सोचता है जैसा उसके समाज ने सिखाया होता है जैसा वो भजपन से देखता है जैसा उसके घर का वातावन होता है और थोड़ा बहुत लोजिक भी हो लगाता है यादिके जब मनुष्य की तरक शक्ति आती है तो तरकू पर वो हर बात कसत मनुष्य की रखता है और जो बात तरक पर ठीक नहीं लगरी होती है तो उसे असक्ति मान लेता है और यादि उसके होने की सभावना पर प्रश्ण चिंग लगा होता है विवेगा नान जी जब बिले रावभक्रश्न परमान से तो उनने यही बात वापस रखे कि आप ये म कोई चुहा बुद रहा है कभी बच्छर बैठे हैं जब ये खुद पुंत को ही नहीं हटा पाते तो वो हमारे लिए क्या करेंगे तो ऐसी मूर्तिक बेजान मूर्ति है इसके पुझा करने से क्या मिलेगा और राम प्रमान से जी ने इसका पुद्धा भी उनने यह कहा आपके ऊपर जब कोई कीडा बैठेगा या चुहा आएगा या कोई दूसरा जानवर बैठेगा तो सुभाविक तोर पर आप उसे हटाना चाहेंगे और आप उससे दूर रहना चाहेंगे क्योंकि यह आपने सीखा है पर यह आपकी नेश्रल टेंडेंसी है लेकिन भगवा आपको कैसा लग रहा है लेकिन वह इश्वर है उन्होंने ही इन सब को बनाया है उनके लिए आप चर्णों में वेरे हो तब भी वही बात है चुहा वाह बैठा है तब भी वही बात है आप परशाद चढ़ा रहे हो तो भी अच्छा है चुहा उसे खाना तो भी अच्छा ह वो उस तरह से नहीं सूचते जैसे आप सूचते उन्होंने जो संसार रचा है उसमें जो कुछ सुभाविक रूप से होता है जो नियमों के अंतरगात रूपता है जो किसी का भला करता है जिससे किसी को आरंद मिलता है और वो नियती और नियमों पर सही है उसको इश्वर स्विकार करते हैं, येस, मूर्ति ये सब नहीं खाएगी, ये सब कोई न कोई तुखाएगा, किसने किसी को मिलेगा, कही न दिन तो जाएगा, तो चाहे कोई कीड़ा आए, चाहे कोई चुड़ा आए, ये मूर्ति एक प्रतीक है, हम अपने शद्धा उसमें जब हम ध्यान केंद्रित करना चाहते हैं, तो चित्र ये कलपना के तौर पर वो मूर्ति हमें इश्वर से मिलाने में एक आसान रास्ता बनाते हैं, इस वज़े से मूर्ति पुझा करे तो भी कोई दिक्कत नहीं है अगर आपकी शद्धा है तो, और जो नहीं करते तो भी क अगर उनके पास अपना कोई जरीया है, उन मिलाके आप उने शद्धा का एंद्र किसे बनाते हैं, ये आपकी आस्थापन आपके पुझा करने या शद्धा के तरीके पर निर्बर करता है, पीश्वर तो अनन्त है, जो आप कर रहे हैं, वो अगर सही दिशा में उस रुप प्रेश सही है, तो वो ही वक्ती बावरी कुझा है, और ये सब बाते सुनकर के देडिक अनुझी भी उनका अनुसरन करने लगे और जीवन के सत्य के सही रास्ते पर चल पड़े, मुझे लगा आपको अच्छा लगा होगा, तो इस बात पर आप आप आगे भी बात कर सकते प्रेश पर आपको अच्छ और लाइक करे, शेर करे, सब्सक्राइब करे और बंक करे ये अनुखिए अनुखिए करे